नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों, जहां पे कोरोना के महामारी की वजह से काफ़ी लोग को बेड नहीं मिल रहा है, हॉस्पिटल में जगह नहीं है, लोग रास्ते पे, लोग मतलब कह सकते हैं कि एक गरीब का ठेला या कहीं किसी तरह जुगाड़ लगा करके बाहर में ऑक्सीजन लगा करके बैठे हैं। यहाँ तक कि अभी इस तरह की आ गई है कि ऑक्सीजन की किल्लत आ चुकी है, ऑक्सीजन ही नहीं अवेलेबल है कई जगह पे, जिस वजह से काफ़ी लोगों का जान जा रहा है। लेकिन इस बीच मैं एक संस्थान की बात बताऊंगा, एक ऐसे ए, कह सकते हैं कि एक ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बताऊंगा जो कि गरीब के लिए काम कर रहा है। हम बात कर रहे हैं न्यू दिल्ली की Gurudwara Rakab ganj की। वहाँ पे उस गुरुद्वारे में कह सकते हैं कि जो स्पेस है जहाँ पे बहुत सारे लोग आ, कह सकते हैं ये गुरुद्वारे में आते हैं पूजा करने के लिए, ठीक उस जगह पे ही 200 मरीजों का बेड बनाया गया है। गुरुद्वारे के जो इतने सारे ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइजर है या कह सकते हैं कि जो सोसाइटी के मेंबर्स है, जो गुरुद्वारे के मेंबर्स हैं, उन लोग के द्वारा गरीब के लिए 200 बेड बनाए गए हैं। 200 बेड जहां पे 200 लोग का इलाज होगा। ये एक बड़ी पहल है इस तरह के जो कह सकते हैं Gurudwara Gurudwara का जो कमेटी है उसके द्वारा। तो मैं इन सभी इस तरह के जितने सारे मंदिर हो, चाहे मस्जिद हो, चाहे जो भी हो, चर्च हो, वहाँ पे भी मैं चाहूँगा कि अगर हॉस्पिटल में जगह नहीं है, अगर कह सकते हैं कि हॉस्पिटल में नहीं ही हो सकती है जगह, लिमिटेड होता है वहाँ पे। अब जिस तरह से ये महामारी फैल रही है तो जहाँ पे बेड नहीं मिल रहा वहाँ पे लोगों का बुरा हाल है, उस वजह से काफ़ी लोगों का जान भी गया है। तो इस तरह के जैसे बड़े-बड़े जगह हैं या फिर जैसे बड़े-बड़े संस्थान हैं, उन लोगों को आगे बढ़ना चाहिए, काम करना चाहिए। जिस तरह से ये Gurudwara ने 200 लोगों का बेड बना करके एक पूरी दुनिया को एक संदेश दिया है कि अगर जहाँ पे लोग आ कर के गुरुद्वारे में पूजा कर कर के अपने मन की शांति पाते हैं, भगवान से कुछ मांगते हैं जिसे मिलता है, तो ठीक क्यों नहीं Gurudwara हो, चर्च हो, मंदिर हो, मस्जिद हो, वहाँ पर वहाँ पे जा कर के कुछ इस तरह के, चाहे 200 नहीं हो, 100 हो, 50 हो, इस तरह के लोगों को बेड दिया जाए, बेड बनाया जाए ताकि लोगों का इलाज हो सके। वो भी एक हॉस्पिटल भी जो होता है वो भी एक मंदिर से कम नहीं होता। तो बस यही मैसेज था, मुझे लगा आप लोगों के साथ SHARE करना चाहिए क्योंकि ये बहुत अच्छी खबर थी। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।